नमस्कार दोस्तों, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। शिक्षक भर्ती के अंतर्गत Supertet का Social Science के चैप्टर वाइज वीडियो में आपको करा रहे हैं। तो चैप्टर नंबर नाइन जो है वो भारतीय भूगोल, इसमें कुल 120 प्रश्न है, जिसका थर्ड पार्ट हमने इससे पहले वाले वीडियो में देखा था, जो कि आपको साइड में आई बटन में वीडियो मिल जाएगा। आज हम देखेंगे इसका पार्ट नंबर फोर, कुल 20 प्रश्न देखेंगे और उसके साथ साथ कुछ एग्जाम पॉइंट भी देखेंगे। तो चलिए सबसे पहले एग्जाम पॉइंट से शुरू करते हैं, फिर हम जो प्रश्न है उनकी बात करेंगे। तो भारत में ऊर्जा का जो महत्वपूर्ण स्रोत है वो जो है वो कोयला होता है, परंतु सबसे बड़ा स्रोत पूछा जाए तब आप यहाँ पर सूर्य जो है वो टिक लगाएंगे। ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत कौन है? तो आपका सूर्य जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला पॉइंट है कि हिंदुस्तान केबल्स फैक्ट्री जो है वो नारायणपुर में जो है वो स्थित है। अगला पॉइंट देखते हैं तो भारत में चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक महाराष्ट्र है। देखिए गन्ना और चीनी दोनों पूछा जाए तब आपका वहां पर अधिकतर ऑप्शन यूपी जो है वो देखने को मिलता है, परंतु यहां पर उत्पादक महाराष्ट्र लिखा है, परंतु आप कहीं जगह सर्च करेंगे तो आपको महाराष्ट्र भी जो है वो चीनी उत्पादन में देखने को मिलता है और यूपी भी। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि महाराष्ट्र जो है आपका कभी ऊपर हो जाता है चीनी उत्पादन में और कभी जो है वो उत्तर प्रदेश, इसीलिए दोनों आपको देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर समग्र भारत का 30% चीनी उत्पादन होता है। उत्तर प्रदेश की बात करें तो यूपी में जो है गन्ने के कुल क्षेत्र में जो यूपी का हिस्सा है वो लगभग 48% तक होता है और कुल गन्ना उत्पादन जो है उसका 50% योगदान जो है ये देता है, यानी कि उत्तर प्रदेश। अगला पॉइंट है कि गुजरात के सूरत जिले में 1978 ईस्वी में जो भारत हीरा संस्थान है उसकी जो है वो स्थापना की गई थी। भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान की बात करें तो ये कानपुर में जो है वो स्थित है। अगला पॉइंट है कि भारतीय मौसम विज्ञान विभाग की जो स्थापना है वो 1875 में दिल्ली में जो है वो की गई थी। अगला पॉइंट है कि भारत में जो सुनामी है वो warning centre, tsunami warning centre वो जो है वो हैदराबाद में जो है वो स्थित है। बात करते हैं अगले पॉइंट की, तो भारत का वन्य जीव संस्थान जो कि बार-बार पूछा जाता है पर्यावरण वाले पोर्शन में, देहरादून में जो है वो स्थित है और इसकी स्थापना 1982 में जो है वो की गई थी। अगला पॉइंट है कि भारतीय चावल शोध संस्थान की स्थापना उड़ीसा के कटक जिले में जो है वो की गई थी। आपको ध्यान होगा तो इससे पहले वाले पार्ट में मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी लोकटक झील से संबंधित। लोकटक में मैंने ये बताया था कि जो मणिपुर है वहां पर स्थित है। जब आप मणि को खाते हैं तो किस प्रकार की आवाज आती, कटक कटक की, तो उस हिसाब से आप लोकटक झील जो है वो याद रख सकते हैं। बस उसी ट्रिक, ट्रिक को आपको यहाँ पर भी अप्लाई करना है। चावल को यदि आप खाएंगे तो चावल खाने में कैसी आवाज़ आती है, तो आप कहेंगे कटक कटक की आवाज़ आती है। और बस क-, चावल शोध संस्थान इसी से जोड़कर आप याद रख सकते हैं कि चावल या भारतीय चावल शोध संस्थान जो है वो उड़ीसा के कटक में जो है या कटक जिले में जो है वो है।
अगला पॉइंट है कि राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान जो है वो करनाल हरियाणा में जो है वो स्थित है। अगला पॉइंट है कि केंद्रीय खनन अनुसंधान संस्थान जो है वो झारखंड राज्य के धनबाद में जो है वो स्थित है। अब खनन कहीं पर हो और बहुत सारा धन निकल आए तो आप उससे जोड़ के ध्यान रख सकते हैं, या कोई व्यक्ति धनी हो जाएगा तो उससे जोड़कर ध्यान रखिएगा। अगला है कि राजस्थान राज्य के राजधानी शहर जयपुर को गुलाबी नगरी के नाम से जाना जाता है। पिछले वाले पार्ट में मैंने ये चीज़ आपको बताई भी थी। अगला पॉइंट है कि भारत के प्रथम परमाणु रिएक्टर का नाम जो है वो अप्सरा है। अगला पॉइंट है भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जो राज्य है वो राजस्थान है। इसके बाद मध्य प्रदेश का नंबर आता है, उसके बाद महाराष्ट्र का नंबर आता है, उसके बाद उत्तर प्रदेश का नंबर आता है, उसके बाद गुजरात का, इसी प्रकार कर्नाटक, फिर आंध्र प्रदेश, फिर उड़ीसा। इस टाइप से आप स्टार्टिंग के पाँच छः जो है वो याद रख सकते हैं। अगला पॉइंट है कि जोजिला दर्रा जम्मू कश्मीर में स्थित है और ये श्रीनगर को लेह से जो है वो जोड़ता है। और लास्ट पॉइंट है आपका इस एग्जाम पॉइंट का कि बोमडिला दर्रा अरुणाचल प्रदेश के उत्तर पश्चिम में है और इस दर्रे से तिब्बत जाने का मार्ग जो है वो गुजरता है। तो ये हमारे सभी एग्जाम पॉइंट्स खत्म होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं प्रश्न से। प्रश्न नंबर एक, ये प्रश्न नंबर एक जो है आपका 61 है, क्योंकि हमने 60 तक देखे थे तो 60 से लेकर 80 तक जो है हम प्रश्न देखेंगे। तो पहला प्रश्न है कि रोहतांग दर्रा स्थित है हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, सिक्किम या उत्तराखंड। चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा सही होगा, ऑप्शन ए, बी, सी या डी। तो चलिए बात कर लेते हैं उत्तर की। तो हिमाचल प्रदेश आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, जबकि जो लिपुलेख दर्रा है वो भी पूछा जाता है तो वो आपका उत्तराखंड में जो है वो स्थित है। रोहतांग दर्रा हिमाचल प्रदेश में और लिपुलेख दर्रा उत्तराखंड में जो है वो स्थित है। अगला देखते हैं प्रश्न दूसरा कि जवाहर सुरंग कहाँ से गुजरती है? पीर पंजाल, बनिहाल, बुर्जिल, जोजिला, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर पाँच ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है इन सब में से कौन सा सही होगा, option A, B, C, D या ई। तो चलिए बात कर लेते हैं उत्तर की। तो आपका ऑप्शन नंबर बी बनिहाल जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। जो जवाहर सुरंग है ये भारत के जम्मू कश्मीर राज्य जो है उसके रामबन जिले के बनिहाल दर्रे में जो है वो स्थित है। और ये जोड़ती किससे किसको है? तो जम्मू को श्रीनगर से जो है वो जोड़ती है। ये जरूर ध्यान रखिएगा क्योंकि यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है। और पीर पंजाल जो आपका ऑप्शन नंबर पहला वाला दे रखा है, पीर पंजाल जो दर्रा है वो जम्मू कश्मीर के दक्षिण पश्चिम में जो पीर पंजाल श्रेणी है उनके मध्य जो है वो स्थित है। और जम्मू को श्रीनगर से जोड़ने वाला ये जो दर्रा है ये पारस्परिक जो मुगल मार्ग है उस पर जो है वो स्थित है।
बुर्जिल की बात करें तो बुर्जिल दर्रा जो है वो भारत और पाकिस्तान के बीच जो नियंत्रण रेखा है उस पर जो है वो स्थित है। ये दर्रा आप कह सकते हैं जो पीओके यानी कि पाक अधिकृत कश्मीर है उसकी जो या उसको कश्मीर जो घाटी है उससे जो है वो जोड़ता है। पीओके को कश्मीर घाटी से जो है ये जोड़ता है। और बात करें जोजिला दर्रा की तो ये जो है वो पीओके यानी कि पाक अधिकृत कश्मीर को कश्मीर से जो है वो जोड़ता है। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न तीन की तरफ। अगला प्रश्न तीन है कि लिपुलेख दर्रा स्थित है। तो पांच ऑप्शन दे रखे हैं, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तरांचल, अरुणाचल प्रदेश या पश्चिमी घाट। ऑप्शन आपके चार ही आते हैं इस टाइप के, पांच ऑप्शन बैंक सेक्टर में आपको देखने को मिलते हैं, परंतु यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजन करने के लिए पांच ऑप्शन रखे गए हैं। तो आपको बताना है इन सब में से कौन सा जो है वो सही होगा। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की। तो उत्तरांचल आपका बिल्कुल जो है वो सही हो जाएगा, क्योंकि नया नाम क्या है इसका, उत्तराखंड। तो लिपुलेख दर्रा जो है वो उत्तराखंड में जो है वो स्थित है। और उत्तराखंड में ही और कौन-कौन से दर्रे हैं, तो आपके दो दर्रे सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं, एक तो आपका माना दर्रा और एक आपका नीति दर्रा। तो ये दोनों जो है वो ध्यान में रखिएगा, माना दर्रा और नीति दर्रा। अगला प्रश्न देखते हैं चौथा, कि दक्षिण पश्चिम मानसून काल में निम्नलिखित स्थानों में से सबसे कम वर्षा कहाँ होती है? कोलकाता में, मैंगलोर में, चेन्नई में या दिल्ली में? तो चार ऑप्शन है ए, बी, सी या डी। आपको बताना है कौन सा सही होगा। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की। तो चेन्नई आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। दक्षिणी पश्चिम जो मानसून काल है इसमें चेन्नई में जो है वो सबसे कम वर्षा जो है वो होती है, और कितनी होती है तो 40 सेंटीमीटर तक वर्षा जो है वो होती है। और ये महानगर उत्तरी पूर्वी मानसूनी जो हवाएं हैं उनसे अपनी अधिकांश वर्षा अक्टूबर से लेकर दिसंबर के मध्य जो है वो प्राप्त करता है। अगला प्रश्न देखते हैं पांचवा, कि निम्न में से कौन सा दर्रा सिक्किम में जो है वो स्थित है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा सही होगा। ऑप्शन ए, बी, सी या डी। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की। तो नाथुला आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नाथुला दर्रा जो है वो सिक्किम राज्य में जो है वो स्थित है, जबकि जोजिला मैंने अभी आपको बताया कि जम्मू कश्मीर में स्थित है। बड़ा लाचा जो आपका पहला ऑप्शन है ये दर्रा हिमाचल प्रदेश में स्थित है। तो आप कह सकते हैं कि जो सिक्किम है इसमें केवल और केवल नाथुला आपका जो है वो सही हो जाएगा। और जो नाथुला दर्रा है ये या इसके माध्यम से जो भारत और चीन है उसमें व्यापार जो है वो संभव हो पाता है। तो प्रश्न इस टाइप से भी पूछा जा सकता है कि भारत चीन व्यापार के लिए कौन सा दर्रा फेमस है, या प्रमुख है? तो ध्यान रखिएगा नाथुला दर्रा जो है वो हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं छठा। इसके अलावा वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक भी अवश्य करते रहिएगा, मुझे भी मोटिवेशन मिलता रहे कि मैं आपके लिए ऐसे अच्छे से अच्छे प्रश्न लाता रहूं। प्रश्न अगला देखते हैं छठा कि भारत में सबसे कम वर्षा वाला स्थान कौन सा है? तो चार ऑप्शन है लेह, बीकानेर, जैसलमेर या चेरापूंजी। तो चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा सही होगा। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की, कौन सा सही होगा। जी हाँ, बिल्कुल सही ऑप्शन ए लेह जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। लेह जो है वो भारत में सबसे कम वर्षा वाला स्थान जो है वो होता है। और ये स्थित कहाँ है? तो जम्मू कश्मीर जो है उसमें जो है ये स्थित है। और जो हिमालयी श्रेणियां हैं उसके वृष्टि छाया में स्थित होने के कारण आप कह सकते हैं यहाँ पर शीतकाल यानी कि ठंडियों में और जो ग्रीष्मकाल है यानी कि गर्मियों में, दोनों ही मौसम जो है उसकी जो वर्षा है उसमें कह सकते हैं वर्षा जो है वो नहीं प्राप्त हो पाती है। तो उस आधार पर आप कह सकते हैं सबसे कम वर्षा वाला स्थान जो है ये होता है। और ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि सबसे अधिक वर्षा वाला स्थान जो है वो कौन सा है, तब आप कहेंगे कि मासिनराम जो है वो सबसे अधिक वर्षा वाला स्थान है, जो कि आपका मेघालय जो है वो इसमें स्थित है। मेघालय में जो है वो जो मासिनराम है वो आपका सबसे अधिक वर्षा वाला स्थान है। पहले चेरापूंजी हुआ करता था, परंतु अब मासिनराम जो है वो हो गया है। और ये जो जैसलमेर लिखा है और बीकानेर लिखा है, ये दोनों ही जो है आपके राजस्थान जो है उसके जिले हैं। अगला प्रश्न देखते हैं सातवां कि भारत में शरदकालीन वर्षा के क्षेत्र हैं। चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है इन चारों में से कौन से जो हैं वो शरदकालीन वर्षा के क्षेत्र हैं। तो ऑप्शन ए, बी, सी या डी। चलिए बात करते हैं उत्तर की। तो आपका ऑप्शन नंबर बी पंजाब और तमिलनाडु आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। देखिए भारत में अक्टूबर से लेकर नवंबर जो है इसमें जो मानसून होती है उसके लौटने के साथ ही जो मानसून के चलने की जो दिशा होती है वो दक्षिण की ओर जाती है। तो यही जो लौटती हुई मानसून पवन है उनसे पंजाब हो गया, तमिलनाडु हो गया, पश्चिम बंगाल हो गया, केरल हो गया, इन सभी राज्यों में शरदकालीन वर्षा जो है वो होती है। यानी कि आपको पश्चिम बंगाल या केरल देखने को मिलता ऑप्शन में तो वो भी आपका जो है वो सही होता। तो ये सभी नाम ध्यान रखिएगा। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न आठ की तरफ कि पारादीप बंदरगाह कहाँ जो है वो स्थित है? केरल, कर्नाटक, पश्चिम बंगाल या उड़ीसा। चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा सही होगा। तो चलिए बात कर लेते हैं उत्तर की। तो उड़ीसा आपका बिल्कुल जो है वो सही हो जाएगा। जो पारादीप बंदरगाह है ये उड़ीसा में जो है वो स्थित है और ये जो बंदरगाह है वो उड़ीसा तट पर जो महानदी डेल्टा है उसमें जो है वो स्थापित किया गया है। महानदी डेल्टा जो क्षेत्र है उसमें जो है वो स्थापित किया गया है और इसे फ्री पोर्ट जो है वो बनाया जा रहा है। इसे फ्री पोर्ट जो है वो बनाया जा रहा है और कह सकते हैं जो लौह इस्पात उद्योग लगाना है उसका प्रस्ताव भी यहाँ पर अनुमोदन में जो है वो रखा गया है। और यहीं से जो जापान है उसको लौह अयस्क और मैग्नीज जो है उसका निर्यात भी जो है वो किया जाता है। आयात का मतलब क्या होता है कि बाहर से कोई चीज़ अपने देश में मंगाना और निर्यात मतलब यहाँ से बाहर जो है वो भेजना। अगला प्रश्न देखते हैं नवा, निम्नलिखित में से कौन सा बादल अत्यधिक तीव्र वर्षा के लिए उत्तरदायी होता है? तो कपासी, कपासी वर्षा, वर्षा स्तरी या पक्षाभ स्तरी, चार ऑप्शन है, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा सही होगा। बात करें उत्तर की, आपका ऑप्शन नंबर बी कपासी वर्षा बिल्कुल सही हो जाएगा। जो कपासी वर्षा मेघ हैं ये अत्यधिक लंबवत विकास वाले मेघ होते हैं और इन्हीं मेघ से तेज वर्षा यानी कि तीव्र वर्षा, उपल वृष्टि, प्रबल झंझावत, ये सभी की जो घटनाएँ होती हैं वो देखने को जो है वो मिलती हैं। अगला प्रश्न दस है कि भारत के किस राज्य में उसके क्षेत्र का अधिकतम प्रतिशत क्षेत्र वन आच्छादित है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है कौन सा जो है वो सही होगा। ऑप्शन ए, बी, सी या डी। यहाँ पर ध्यान देने वाली सबसे बड़ी बात यहाँ पर प्रश्न में यह पूछा गया अधिकतम प्रतिशत क्षेत्र वन आच्छादित, क्योंकि यहाँ पर प्रश्न दो तरीके से पूछा जाता है। एक ये आपसे पूछा जाएगा कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सर्वाधिक वन आवरण यानी कि वन से ढके हुए राज्यों का जो पहले नंबर पर कौन आता है, तो आपका मध्य प्रदेश जो है वो आता है। हाल ही में यानी कि जो भारतीय वन स्थिति रिपोर्ट 2019 में जारी की गई है उसके अनुसार जो मध्य प्रदेश है वो आपका जो है वो पहले नंबर पे है। और जो भारतीय वन स्थिति रिपोर्ट जारी की गई है ये इस बार की सोलहवीं रिपोर्ट जो है वो जारी की गई है। इससे पहले पंद्रहवीं जारी की गई थी जो कि 2017 में जारी की गई थी। तो उसके अनुसार यानी कि जो नवीनतम रिपोर्ट है उसमें आपको ध्यान होना चाहिए कि एमपी यानी कि जो मध्य प्रदेश है ये आपका जो है वो पहले नंबर पर है। जब आपसे पूछा जाए कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सर्वाधिक वन आवरण वाले पाँच राज्य, तो एमपी पहले नंबर पर, अरुणाचल प्रदेश दूसरे नंबर पर, छत्तीसगढ़ तीसरे नंबर पर, उड़ीसा चौथे नंबर पर और महाराष्ट्र जो है आपका पाँचवें नंबर पर आएगा। और यदि आपको मध्य प्रदेश का जो वन आवरण है वो कितने क्षेत्र में फैला गया है ये पूछा जाए तो सतहत्तर हज़ार चार सौ बयासी वर्ग किलोमीटर जो है में फैला हुआ है। तो इतना याद रखेंगे उतना जो है वो काफ़ी होगा। अब लौटते हैं अपने प्रश्न में जो कि आपका पूछा गया था सर्वाधिक वन आवरण प्रतिशत के आधार पर। तो जब आपसे प्रतिशतता वाले पाँच राज्य या संघीय क्षेत्र पूछे जाएँ तब आप पहले नंबर पर किसे टिक करेंगे? मिजोरम को। ध्यान रखिएगा दोनों में अंतर है, वहां पर जो पूछा गया था वो अलग है, यहाँ पर जो पूछा गया वो अलग है। तो मिजोरम में परसेंटेज कितना है इसको भी ध्यान रखिएगा, तो 85.41% जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। तो मिजोरम तो पहले नंबर पर हो गया।
दूसरे नंबर पर आपका आता है अरुणाचल प्रदेश, जहाँ पर 79.63 है। तीसरे नंबर पर आपका आता है मेघालय, जहाँ पर 76.33 है। चौथे नंबर पर आपका आता है मणिपुर, जहाँ पर 75.46 है। और पाँचवें नंबर पर आपका आता है नागालैंड, जहाँ पर 75.31% है। तो इस टाइप से सीरियल जो है वो होता है। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। तो यहाँ से हमारे प्रश्न का नंबर चेंज हो रहा है, यहाँ से 71 से लेकर 80 तक। मैंने पहले बताया था आपको, कुल 20 प्रश्न हम देखेंगे। तो 71 प्रश्न है आपका, निम्नलिखित राज्यों में किसका वन क्षेत्र भारत में सबसे ज़्यादा है? तो छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश या आंध्र प्रदेश। तो चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा सही होगा। तो अभी जो मैंने बताया था सबसे पहला वाला, वही यहाँ पर जो है वो पूछा गया है, यानी कि क्षेत्रफल की दृष्टि से जो सर्वाधिक वन आवरण वाला है उसमें सबसे पहले नंबर पर कौन है? तो मध्य प्रदेश आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। सतहत्तर हज़ार चार सौ बयासी वर्ग किलोमीटर जो में जो है ये फैला हुआ है। ये जो है एकदम लेटेस्ट रिपोर्ट के अनुसार मैं आपको बता रहा हूँ, जो कि दिसंबर 2019 में जो है वो जारी की गई थी। और कौन सी? तो भारतीय वन स्थिति रिपोर्ट 2019 कौन से नंबर की थी? तो सोलहवीं जो है ये रिपोर्ट थी। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न 72 की तरफ कि भारत में आप्लावी वन कहाँ पाए जाते हैं? तो चार ऑप्शन है, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा सही होगा। ऑप्शन ए, बी या सी या डी। बात करते हैं उत्तर की, तो सुंदरवन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। आप्लावी वन को ही हम मैंग्रोव वन के नाम से जानते हैं। आप देखिए मैंग्रोव आप सभी ने सुना होगा, परंतु आपने आप्लावी वन नहीं सुना होगा, और इसी टाइप से आपको जो क्वेश्चन पेपर है उसमें कंफ्यूज किया जाता है। तो इसी को कहते हैं। और ये कहाँ पाए जाते हैं? तो सुंदर वन में जो है वो पाए जाते हैं। और इस प्रकार के जो वन होते हैं वो दलदली जो मिट्टी है उसमें उगने के कारण आप कह सकते हैं जल जो सहने की जो क्षमता होती है वो इनकी अधिक होती है। और जो गंगा और ब्रह्मपुत्र का जो डेल्टा है उसमें सुंदरी वृक्ष की अधिकता के कारण ही इस क्षेत्र को सुंदरवन का नाम जो है वो दिया गया। सुंदरी से ही सुंदरवन जो है वो बना है। 73 प्रश्न है कि लातूर जो है वो किस प्रांत में है? चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा सही होगा। यदि आपने क्राइम पेट्रोल का शो देखा होगा तो वहां पर यह नाम लिया गया है दो चार बार। बात करते हैं उत्तर की, जी महाराष्ट्र आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। 1993 में जो यह है यहाँ पर भूकंप से भयंकर तबाही आई थी, तभी से ये थोड़ा सा चर्चा में जो है वो आया था। अगला प्रश्न 74 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन भारत की सीमा में स्थित एक मात्र सक्रिय ज्वालामुखी जो है वो होता है? तो चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा सही होगा। बात करते हैं उत्तर की, तो बैरन द्वीप आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। भारत की सीमा में आप कह सकते हैं स्थित एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी जो है ये बैरन द्वीप है, जो कि आपका वृहद अंडमान में जो है वो स्थित है। और जो नारकोंडम ज्वालामुखी द्वीप है वो भी यहीं पर जो है वो स्थित है, जो कि एक सुप्त ज्वालामुखी में जो है वो आता है। प्रश्न में आपका सक्रिय ज्वालामुखी जो है वो पूछा गया था।
75 प्रश्न देखते हैं कि हीराकुंड बांध जो है वो किस नदी पर बना है? गोदावरी, महानदी, पेन्नार या दामोदर? चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा सही होगा। चलिए बात करते हैं उत्तर की, तो आपका महानदी बिल्कुल सही हो जाएगा। हीराकुंड बांध जो है उसका निर्माण कब हुआ था? तो 1948 में शुरू हुआ था और 1953 में बनकर कंप्लीट हो गया था और 1957 में ये बांध जो है वो कार्य भी करना जो है इसने अपना शुरू कर दिया था। हीराकुंड जो बांध परियोजना है ये भारत की जो नदी घाटी परियोजना है उसमें से भी एक आती है और इसी परियोजना के अंतर्गत जो उड़ीसा है उस राज्य में संबलपुर जिले से 15 किलोमीटर दूर जो महानदी है उस पर हीराकुंड बांध जो है वो बनाया गया। यानी कि जो हीराकुंड परियोजना है उसके अंतर्गत आपका हीराकुंड बांध जो है वो आता है। अब आपको क्लियर समझ में आया होगा। और ये जो परियोजना है वो राउरकेला स्टील प्लांट जो है उसको विद्युत भी जो है वो प्रदान करती है, हीराकुंड बांध परियोजना। अगला प्रश्न 76 है कि गोविंद वल्लभ सागर स्थित है, तो चार ऑप्शन है, आपको बताना है उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार या उड़ीसा। और यही प्रश्न मैंने पिछले वाले पार्ट में पूछा था और आपसे कहा था अगले वाले पार्ट में हम इसका उत्तर जो है वो देंगे। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की, तो उत्तर प्रदेश आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। रिहंद परियोजना या गोविंद वल्लभ सागर पंत सागर परियोजना, दोनों नाम एक ही हैं, नाम बदल गया तो एक पुराना नाम है एक नया नाम है। तो ये उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले में पीपरी नामक स्थान पर जो है वो निर्मित है और किस नदी पर, तो रिहंद नदी पर जो है वो स्थित है, ये भी ध्यान में रखिएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर और एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, यहाँ से एक प्रश्न ये भी पूछा जा सकता है कि उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी परियोजना कौन सी है, तब आप इसी को टिक लगाएंगे, रिहंद बांध परियोजना या गोविंद बल्लभ सागर पंत सागर परियोजना, इस टाइप से जो है आपको ऑप्शन देखने को मिलेंगे। 77 प्रश्न है कि दुलहस्ती बिजली स्टेशन किस नदी पर है, गंगा, यमुना, चिनाब या कावेरी। चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा जो है वो सही होगा। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की, तो चिनाब आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। तो दुलहस्ती ये आपका बिजली स्टेशन है, ये 390 मेगावाट क्षमता के उत्पादन की जो विद्युत है या जल विद्युत परियोजना है उसके अंतर्गत आता है। और स्थित कहाँ है, तो जम्मू कश्मीर जो है उसके किश्तवाड़ जिले में चिनाब नदी पर जो है वो स्थित है। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न 78 की तरफ कि टिहरी पन बिजली कॉम्प्लेक्स निम्नलिखित में से किस एक नदी पर स्थित है? अलकनंदा, भागीरथी, धौली गंगा या मंदाकिनी। चार ऑप्शन है। तो बात करें उत्तर की तो आपका भागीरथी बिल्कुल जो है वो सही हो जाएगा। आपको ध्यान होगा मैंने एक ट्रिक बताई थी कि टी आकार का एक बांध है उस पर एक लड़का भाग रहा है और पुल जो है वो टूट जाता है, तो भागी से आप याद रखेंगे भागीरथी, टिहरी बांध से आप याद रखेंगे सबसे ऊंचा बांध टिहरी बांध, और इसी टिहरी बांध से निकल कर आया है टिहरी पन बिजली कॉम्प्लेक्स। देखिए ट्रिक से आप ध्यान रखेंगे तो आपको चीज़ें याद रहेंगी, तो आपका भागीरथी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न 79 है कि नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर स्थित है, और वह है भद्रा, भीमा, गोदावरी या कृष्णा। चार ऑप्शन है, बात करते हैं उत्तर की, तो कृष्णा आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नागार्जुन सागर बांध जो है वो आंध्र प्रदेश में जो है वो स्थित है और हैदराबाद से लगभग 144 किलोमीटर दूर नंदीकोट नामक एक ग्राम है, उसके पास जो कृष्णा नदी है इस पर जो है वो बनाया गया है। और थोड़ा सा आप इसको ट्रिक से भी याद रख सकते हैं कि महाभारत में कृष्ण भगवान थे, नागार्जुन से अर्जुन देख रहे हैं आप यहाँ पर लिखा हुआ है, तो अर्जुन, कृष्ण और आंध्र प्रदेश इस प्रकार से जोड़कर याद रख सकते हैं। बढ़ते हैं अपने लास्ट प्रश्न की तरफ, और इस लास्ट प्रश्न के बाद एक प्रश्न हम आपसे भी पूछेंगे नीचे, और देखते हैं लास्ट प्रश्न क्या है कि तुलबुल परियोजना किस नदी से संबंधित है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा सही होगा। इसके अलावा वीडियो अभी तक आपने लाइक ना किया हो तो इतनी सारी इंफॉर्मेशन हम आपको प्रोवाइड करा रहे हैं, तो एक लाइक तो आपका बनता ही है। इसके अलावा चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी अवश्य कीजिएगा ताकि इसी प्रकार डेली आपको प्रैक्टिस करने के लिए अच्छे से अच्छे प्रश्न मिलते रहें। तो बात करते हैं उत्तर की, सही हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी यानी कि झेलम नदी। तो तुलबुल परियोजना किस नदी से संबंधित है? झेलम नदी से जो है वो संबंधित है। इसके अलावा जो चिनाब नदी है वो किससे संबंधित है? तो चिनाब नदी दुलहस्ती जो परियोजना है उससे जो है वो संबंधित है। सतलज से पूछा जाता है तो सतलज से ध्यान रखिएगा, सर हिंद नहर परियोजना जो है वो इससे संबंधित है, सतलज नदी से संबंधित। बढ़ते हैं अपने प्रश्न की तरफ। जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक न एक प्रश्न पूछते हैं, इस वीडियो का आपके लिए प्रश्न ये है कि इनमें से किस शहर को दक्षिण भारत का मैनचेस्टर जो है वो कहा जाता है? कोयम्बटूर, चेन्नई, बंगलुरु या मदुरई। ये चार ऑप्शन है, इन चारों में से कौन सा सही होगा वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके अवश्य बताइएगा। उत्तर इसका हम अगले वाले पार्ट में देंगे। तो इसी के साथ हमारा आज का ये पार्ट समाप्त होता है। कल हम मिलते हैं दोपहर तीन बजे डेली की तरह सुपर टेट की क्लास के लिए आप देख सकते हैं, और सीटेट के लिए शाम आठ बजे इस समय जो है वो फिक्स है। तो सीटेट का यदि आपने पेपर भरा है तो शाम आठ बजे अवश्य जो है वो आइएगा। तो इसी के साथ हमारा वीडियो समाप्त होता है। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक अवश्य कीजिएगा, नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू फॉर वॉचिंग।